ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटर के छात्रों के लिए मार्क्स फॉर्मूला तय करने को लेकर आज अहम बैठक होगी। यूपी बोर्ड की ये बैठक जिला स्तर के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। माध्यमिक शिक्षा का मुख्य सचिव आराधना शुक्ला ने बताया कि 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं को लेकर छात्रों की मार्किंग किस आधार पर की जाए, इसका फॉर्मूला तय किया जाएगा। बता दें कि कोरोना संक्रमण के हालातों को देखते हुए राज्य सरकार ने 3 जून को 12वीं की कक्षाओं के परीक्षाओं को रद्द कर दी थी। इससे पहले हाई स्कूल परीक्षाएं रद्द की जा चुकी हैं। यूपी बोर्ड ने सरकारी स्कूलों, गैर सहायता प्राप्त स्कूलों, प्राइवेट स्कूलों और विभिन्न स्थानों के प्रतिनिधियों से ईमेल के जरिए सुझाव मांगे हैं। तो लगातार जिस कदर अब परीक्षा रद्द हो गई है, कोरोना को लेकर ये तमाम चीजों पर चर्चा हुई कि किस तरह से परीक्षा ली जाए। पहले तो परीक्षा को ना करवाने का निर्णय बना और अब परेशानी इस बात की खड़ी हो गई है कि बच्चों को किस आधार पर अंक दिए जाए। तो इसको लेकर अब आज चर्चा होने वाली है, मीटिंग होगी जिसको लेकर मार्क्स फॉर्मूला आज तैयार किया जाएगा कि किस आधार पर हाई स्कूल इंटर के छात्रों को परीक्षा में अंक दिए जाएं। कांग्रेस के प्रवक्ता अंशू अवस्थी ने कहा, जब उत्तर प्रदेश को बर्बादी के रास्ते पर ले जा रहे थे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और भाजपा की प्रदेश सरकार, तब बीजेपी का राष्ट्रीय नेतृत्व कहां था। इन बैठकों के इवेंट से उत्तर प्रदेश के लोग गुमराह होने वाले नहीं हैं। 2022 में जनता परिवर्तन का मन बना चुकी है। प्रदेश की जनता प्रियंका गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस सरकार बनाती है। और क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनाते हैं।
अब सिर्फ मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को हटा देने से भारतीय जनता पार्टी के पाप धुलने वाले नहीं हैं। जिम्मेदारी संपूर्ण राष्ट्रीय नेतृत्व से लेकर प्रदेश नेतृत्व तक की है। कहां थे भारतीय जनता पार्टी के नेता जब उत्तर प्रदेश सरकार में बैठे मंत्री फर्जीवाड़ा कर रहे थे, भ्रष्टाचार कर रहे थे, कोरोना में आपदा का अवसर तलाश रहे थे? कहां थी भारतीय जनता पार्टी जब कांग्रेस पार्टी श्रीमती प्रियंका गांधी जी लगातार उत्तर प्रदेश के लोगों की चिंता को लेकर सुझाव लिख रहे थे, लेकिन अहंकारी मुख्यमंत्री सहित पूरी सरकार ने उन सुझावों को नहीं माना। कहां थी भारतीय जनता पार्टी जब लगातार उत्तर प्रदेश में भ्रष्टाचार हो रहे थे, नौजवानों के रोजगार को लेकर कांग्रेस पार्टी सवाल कर रही थी, उस समय कहीं पर ना तो प्रदेश प्रभारी दिखाई दे रहे थे, ना भाजपा का राष्ट्रीय नेतृत्व दिखाई दे रहा था। सिर्फ आदित्यनाथ जी को हटा देने से भाजपा के पाप धुलने वाले नहीं हैं। उत्तर प्रदेश की जनता ने भाजपा के पापों का हिसाब किताब करने का मन 2022 में बना लिया है। उत्तर प्रदेश में 2022 में कांग्रेस पार्टी की श्रीमती प्रियंका गांधी जी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी, क्योंकि ये अभी छलावा चलने वाला नहीं है। राधा मोहन सिंह जी, जो आप डोर टू डोर करके उत्तर प्रदेश के लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के कई जिलों को कोरोना कर्फ्यू से मुक्त कर दिया गया है और जिले में कोरोना के मामले भी कम हो रहे हैं और इन्हीं सब वजहों से लोग लापरवाही भी बरत रहे हैं। प्रशासन द्वारा छूट के दिनों में साफ तौर पर लापरवाही देखी गई और आज भी सड़कों पर सामान्य दिनों की तरह ही आवागमन हो रहा है, जिससे साफ है कि जनता को अभी और जागरूक करने की जरूरत है, इसलिए लोगों को कोरोना के नियमों का पालन करने की अपील की जा रही है।
सरकार ने अभी हाल ही में एक जून को आगरा को कोरोना के लॉकडाउन से मुक्त कर दिया था, क्योंकि आगरा में 600 कोरोना संक्रमित आंकड़े से हमारा आगरा नीचे था। लेकिन हम बात करें कोरोना काल में एक, एक जून के बाद में जो आंकड़े लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों के जो आए थे वो लगातार एक से लेकर बीती जो शुक्रवार तक का समय है उसमें लगातार आंकड़ों में बढ़ोतरी देखी गई थी। आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार आंकड़ों में बढ़ोतरी हुई थी और जो सरकार द्वारा जो छूट का प्रावधान रखा गया था कि सुबह से लेकर शाम के सात बजे तक नॉर्मल स्थिति रहेगी, आदमी का आवागमन रहेगा, बाजारें खुलेंगे और शाम को सात बजे से लेकर सुबह तक जो उसका कर्फ्यू है, रात्रि कर्फ्यू वो लगा रहेगा और वीकली जो लॉकडाउन है, वीकेंड लॉ जो लॉकडाउन है शुक्र शनिवार और इतवार का, वो उसमें भी कोई कोताही नहीं रखी गई थी। तो वहीं हम बात करें अपने बढ़ते हुए आंकड़ों की, तो उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि सोमवार से लेकर शुक्रवार तक के जो आंकड़े आए थे वो लगातार बढ़ोतरी के आए थे। और बात करें हम आज के आंकड़े की, तो कल जो वीकेंड लॉकडाउन जो जिसमें लगाया गया था उसके बाद के आज जो आंकड़े आए हैं वो अन्य दिनों के आंकड़ों से काफ़ी कम हैं। इससे साफ जाहिर है तो कहीं ना कहीं जनता और प्रशासनिक अधिकारी कोरोना के मामले में लापरवाही कर रहे हैं, जिस कारण लगातार कोरोना के आंकड़े आम दिनों में ज़्यादा आते हैं और वीकेंड लॉकडाउन में कम देखने को मिले हैं। अगर यही स्थिति रही और जनता अभी अगर नहीं संभली तो आगे फिर से वही स्थिति सामने आ जाएगी, जिसमें पूर्व में पहले भी संपूर्ण भारत में लॉकडाउन लगाया गया था। आगरा से अमित शर्मा, prime tv.
अलीगढ़ जहरीली शराब कांड मामले में फरार चल रहा एक लाख का शातिर इनामी अपराधी ऋषि शर्मा को देर रात अलीगढ़ पुलिस की छह टीमों ने एसएसपी के आदेश के बाद इनाम की धनराशि बढ़ाए जाने के 24 घंटे के बाद गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की छठी में छह राज्यों में पिछले नौ दिन में शातिर माफिया अपराधी की तलाश कर रही थी, जिसको मुखबिर की सूचना पर बुलंदशहर में चेकिंग के दौरान गिरफ्तार किया गया। यूपी के अलीगढ़ में जहरीली शराब कांड को लेकर एसएसपी कलानिधि नैथानी ने बताया था कि जहरीली शराब कांड का मुख्य तस्कर ऋषि शर्मा पर पचास हजार से बढ़ाकर एक लाख का नाम इनाम घोषित किया गया था। एडीजी जोन ने इनाम बढ़ाने की घोषणा की थी। एसएसपी ने बताया कि ऋषि को गिरफ्तार करने के लिए कई राज्यों में पुलिस दबिश दे रही थी, जिसको आज पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।
जनपद अलीगढ़ में शराब से हुई घटना के संबंध में यह अवगत करा दें कि एक बड़ी सफलता अलीगढ़ पुलिस को मिली है, जिसमें एक लाख के इनामी अपराधी ऋषि शर्मा को पुलिस द्वारा बुलंदशहर बॉर्डर के समीप से गिरफ्तार कर लिया गया है। यह भी विदित हो कि इसमें पचास हजार के इनामी विपिन यादव को पूर्व में गिरफ्तार किया जा चुका है। इसके अलावा ऋषि शर्मा के भाई मुनीष शर्मा जो पच्चीस हजार का इनामिया था उसको, एवं अनिल चौधरी का साला जो नीरज चौधरी था जो भी पच्चीस हजार का इनामी था उसको भी पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जा चुका है।
सीतापुर में सदर इलाके में बहुजन समाज पार्टी के नेताओं ने गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद की। प्रभारी सैयद असगर अली ने गरीबों को राशन भी बांटा। सैयद असगर अली का कहना है कि कोरोना काल से लेकर अब तक वो जरूरतमंद लोगों की मदद कर रहे हैं और हर एक गरीब तक राशन पहुंचाने का काम उनकी टीम कर रही है। इसी के साथ उन्होंने महामारी को लेकर सरकार पर निशाना भी साधा। पिछले कुछ दिनों में प्रदेश में लगातार बीजेपी के दल की बैठक चल रही थी और लगातार बीजेपी के दिग्गज नेता बैठक में शामिल हो रहे थे। अब योगी मंत्रिमंडल विस्तार के अटकलों के बीच बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व प्रदेश प्रभारी राधा मोहन सिंह ने विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित से मुलाकात की। राधा मोहन सिंह मुलाकात खत्म करने के बाद विधानसभा अध्यक्ष से मीडिया से रूबरू हुए।
सर क्या बातचीत हुई, कैसी मुलाकात का एजेंडा आप लोग का?
उनसे पूछ लीजिए।
आपसे और आपसे भी।
माननीय राधा मोहन जी बहुत पुराने हमारे मित्र हैं, एक बात, और लंबे समय तक लंबे समय तक संगठन मंत्री और भिन्न भिन्न दायित्वों पर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के प्रभारी हैं इस समय संप्रति। उनके मन में आया कि दीक्षित जी से भी भेंट की जाए, काफ़ी दिन से भेंट नहीं थी। फोन आया, मुझे अच्छा लगा, हम लोग बैठे। ज़्यादातर चर्चा साहित्य और प्राचीन इतिहास को लेकर।
अलीगढ़ में मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कोऑर्डिनेशन कमेटी के छात्रों ने कोरोना महामारी के दौरान ऑक्सीजन बांटकर कई लोगों की जान बचाई। आपको बता दें कि छात्रों ने इस दौरान अपने सहयोग से लोगों को मुफ्त ऑक्सीजन उपलब्ध कराया और देश के लिए मिसाल पेश की।
तो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की मुहिम उन्होंने तमाम ज़रूरतमंद लोगों के लिए ऑक्सीजन मुहैया कराई। बता दें कि इस कोरोना काल में ऑक्सीजन की जिस कदर लोगों को ज़रूरत पड़ रही थी, उस बीच कहीं ना कहीं ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा था, तो एएमयू के तमाम छात्रों ने एकजुट होकर इस सहयोग से ऑक्सीजन लोगों को मुफ्त में उपलब्ध कराया। औरैया के एरवा कटरा थाना क्षेत्र में एक 10 लाख के मासूम बच्चे को तेज रफ्तार 10 साल के मासूम बच्चे को तेज रफ्तार कार ने टक्कर मार दी। इस घटना के दौरान बच्चे की मौत हो गई। सूचना मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुँची। चौकी प्रभारी और उनकी टीम ने कार चालक को पकड़ लिया। इसी बीच बच्चे ने परिजन भी, बच्चे के परिजन भी मौके पर पहुँच गए और उन्होंने हंगामा शुरू कर दिया। यहाँ पुलिस ने परिवार वालों को समझा बुझाकर शांत करवा दिया और शव को पोस्ट पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो एक 10 साल की मासूम बच्चे की मौत के बाद परिवार में हड़कंप मच गया। हालाँकि पुलिस को सूचना दे दी गई है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजते हुए आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। औरैया के थाना एरवा कटरा में बड़ी संख्या में खेतों में राष्ट्रीय पक्षी मौत मोरों की मृत अवस्था में पाए गए हैं। इस घटना की जानकारी फौरन ग्रामीणों ने पुलिस को दी। पुलिस के साथ वन विभाग को सूचना भी दी गई। इसके बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुँची। वन विभाग ने मृत शवों को जाँच के लिए भेज दिया है। ग्रामीणों का कहना है कि ये काम शिकारी का है और उन्हीं लोगों ने जहर देकर पक्षियों को मारा है। वहीं वन विभाग अधिकारियों ने कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मृत्यु का कारण पता चल सकेगा। तो भारी मात्रा में मृत मिले मोरों के बाद पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए इनको भेज दिया ताकि ये पता चल सके कि इतनी भारी मात्रा में मोर कैसे मरे हैं।
मुझे तो ऐसा ही लग रहा है जैसे इनको खाने पीने की कुछ सुविधा या असुविधा हुई यहाँ पे। इसी कारण बस लग रहा है क्योंकि इनके सर से जैसा झाग आ रहा है मुख से सही प्रतीत हो रहा है कि पानी वानी इनको नहीं मिला है। इसी कारण ये अब आगे तो फिर रिपोर्ट इसकी आएगी पीएम रिपोर्ट इसी।
आजमगढ़ के जिलाधिकारी राजेश कुमार के निर्देश पर बाढ़ संबंधित काम को सही तरीके से चलाने के लिए कक्ष स्थापित किया गया। आजमगढ़ में 1 जून 2021 से 31 अक्टूबर 2021 तक के लिए बाढ़ नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है। अधिशासी अभियंता बाढ़ खंड ने बताया कि बाढ़ नियंत्रण कक्ष 24 घंटे नियमित रूप से कार्यरत रहेगा और विभाग की ओर से हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है। उन्होंने बताया कि कक्ष के संचालन हेतु कई ग्रुप भी बनाए गए हैं और इसी ग्रुप में वरिष्ठ अधिकारी को शामिल किया गया है। उन्होंने बताया कि बाढ़ कक्ष में पदस्थापित कर्मचारी अनिवार्य रूप से पाली ग्रुप के अनुसार अपने कर्तव्यों का पालन निर्धारित समयानुसार करेंगे।
तो बाढ़ बाढ़ को देखते हुए एक बाढ़ कक्ष बनाया गया है, जिसमें बाढ़ की स्थिति से निपटने के लिए तमाम तरह के चीजें की जाएंगी। वहीं पदस्थित कर्मचारियों को अनिवार्य रूप से पाली ग्रुप के अनुसार अपने कर्तव्यों का पालन निर्धारित करना है, समय अनुसार वो भी इसको भी सुनिश्चित कराया जा रहा है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और देखते रहिए prime tv.